तो फाइनली गाइज मेरा घीजर मेरी घर तक आ चुका है और इसे मैंने अमिजन से ओडर किया था यह लगो छे से साथ दिन के अंदर मेरी घर पर आ चुका है तो चलिए आज हम इसका अनबॉक्सिंग करेंगे और इसके अगले वीडियो में आपको इसके बारे में सारा दिखांगा तो पहले इसे में उपन कर लेते हैं और यह आप देख सकते हो यह बहुत ही अच्छे से काटर में है बहुत ही अच्छे से पैक किया हुआ है तो चलिए इसे अनबॉक्सिंग करते हैं सबसे पहले इसके उपर के जाओ पेपर था उसे हम निकाल दिये और इसके ऊपर ही इसका जो सारा प्र तेश्य में चिर्खे़ आप निकाल रख लीना वह आपको काम दे सकता है बाद में जाब या फिए वापस करनाचाओ तब भी वह आपको用व सकता है है तो उसे सारा पेपर को आप उसे रख लेना फिर इसे हम इसके ऊपर के रसी को निकाल देते हैं उसके बाद हम इसका अच्छी से प्याइब क्या है इसका काटनुन जो है वह भी ज्यादा मजबूत है आप जिसा कि आफ देख रहे हम आपको देखने से पता चल रहा होगा उ उसके वाद इसके उपर यह फोम है ताकि अच्छे से रहे और इसमें कोई प्रॉल्म नहीं हो तो इसे हम निकाल देते हैं और इसके उपर आपको देख सकते हो कुछ पेपर वगरह भी दिया हुआ है और इसमें सारा चीज यह बताया गया इस पर वगरह हम इसे किस तरह का से यूज करना है कौन से पाइप लगाना या फिर इसमें सारा चीज बताया गया है आप इसे पर के यूज कर सकते हो और यहां पर यहां पर यह दिया हुआ है एक बैल्ब दिया हुआ है और दो स्कूरू दिया हुआ इसे लटकाने के लिए वाल पर इसे लटकाएंगे तो इसे उसके लिए यह दो स्कूरू दिया हुआ है इसे हमें इस्टॉल्मेट करना है वाल पर दो इसे हम निकाल देते हैं और इसके भी निकालनेगे इसके डब्य के गीजर्व इसके झाल मैं आपको सारे इसके बारे मैं बता दूंगा से भी कब करें हैं लेकिन इसके निकालना अब हुआ यह थोरह हब भी है के सिन्हक निकालने मत दौर्थ हैrence और इसके नीचे में भी आप देख सकतो यह फोम दिया हुआ है ताकि यह अच्छे से प्याकर है और इसमें कोई प्रवल्म नहीं हो जब यह रास्तिम आता है तो कोई इसमें प्रवल्म नहीं होना चाहिए और इसका उपर वाला सर्फेस है वह अभी नीचे है तो फल्याट नहीं है इसलिए हम इसके उपर रखें ताकि यह इधा से उधर नहीं नहीं जाए अब हम इसके पलास्टिक को निकाल देंगे और इसके उपर में आप देख सकते हो अभी दो आपको यह पॉइंट दिख रहा होगा एक लाल कलर का जो इसमें से होट वाटर बाहर आएगा और बुलू कलर का इसमें से ठंडा पानी अंदर जाएगा इसमें इनलेट और यहां प करोगे तो यह इसका टंप्रेचर ज्यादा होना शुरू होगा और इसके द्वारा आप लटका सकते हो इसे वाल में वाल में हैंग करने के लिए यह दूनों पॉइंट दिया गया है तो वाल में हैंग करने के लिए हैंग करने से पहले आपको वह दूनों इसक्रू लगाना नहीं सबढ़ime door movement ते ऐना चाहत आप एक तो किती पारका किती वाट का था सारugen से अब यहां से पढ़ सकते हो यह और लगी आट Dartmouth कंपनी के और ठाट है तो आगा सकाव चैशिजिए विडियो को लाइक करके सबूद हो करें